अब B A B com B S C और एम ए एम कॉम करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्ड असाइनमेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV college gate के सामने सिवान।
गुरुवार की सुबह सिवान जिले के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के बरहनी बाजार से एक बड़ी खबर सामने उभर कर आ रही है कि जहां एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के पद पर दुबई में तैनात तारिक रहमान खान के घर अज्ञात चोरों द्वारा जमकर तांडव मचाते हुए करीब आठ लाख रुपए के सोने चांदी के आभूषण सहित बहुमूल्य सामानों की चोरी कर ली है। उधर इंजीनियर तारिक रहमान खान के घर हुई भीषण चोरी को लेकर परिजनों में दहशत का माहौल कायम है। इस घटना को लेकर इंजीनियर तारिक रहमान खान ने स्थानीय मुफस्सिल थाने में अज्ञात चोरों के विरुद्ध एक आवेदन देकर प्राथमिकी दर्ज करने की गुहार लगाई है। उधर आवेदन प्राप्त होते ही पुलिस मामले की तहकीकात में जुट गई है, लेकिन खबर प्रेषण तक उपरोक्त घटना में पुलिस को कुछ भी सफलता हासिल नहीं हो सकी है। घटना के संबंध में प्राप्त जानकारी के मुताबिक मुफस्सिल थाना क्षेत्र के बरहनी बाजार निवासी स्वर्गीय मोतिउर रहमान खान उर्फ सुखी खान के पुत्र इंजीनियर तारिक रहमान खान, जो अपने पूरे परिवार के साथ दुबई में रहते थे। एक सप्ताह पूर्व तारिक रहमान खान अपने स्वदेश आए हुए थे। किसी बीच अपने निजी काम से वह पूरे परिवार के साथ उत्तर प्रदेश के लखनऊ चले गए। किसी बीच उनके घर का ताला तोड़ चोर उनके घर के अंदर प्रवेश कर गए तथा घर के सभी कमरे को चोरों द्वारा तलाशी लेते हुए भीषण चोरी की घटना को अंजाम दिया है। पीड़ित इंजीनियर तारिक रहमान खान ने बताया कि चोरों द्वारा मेरे घर से लगभग चार लाख रुपए मूल्य के सोने चांदी के आभूषण, एक महंगी एलसीडी टीवी जिसका कीमत लगभग पचपन हजार, दो कीमती मोबाइल जिसका कीमत लगभग एक लाख रुपए समेत महंगी महंगी कपड़े आदि को अज्ञात चोरों द्वारा चोरी कर ली गई। इंजीनियर तारिक रहमान खान ने बताया कि जब मैं अपने पूरे परिवार के साथ अपने निजी काम से लखनऊ चला गया था, किसी बीच ग्रामीणों द्वारा मुझे सूचना दी गई कि आपके घर का ताला तोड़ चोरी की घटना को अंजाम चोरों द्वारा दी गई है, तो मैं आनन फानन में अपने पूरे परिवार के साथ अपने गांव पहुंचा और जब मैं घर के अंदर प्रवेश किया तो देखा कि मेरे घर के बेडरूम में रखे हुए सभी सामान बिखरे हुए हैं तथा चोरों द्वारा आसानी पूर्वक मेरे बेडरूम की तलाशी ली गई है और चोरी की घटना को आसानी पूर्वक चोरों द्वारा अंजाम दिया गया है। यहाँ बताते चले कि इसके पूर्व भी दीपावली से पहले मुफस्सिल थाना इलाके में चोरों द्वारा कई घरों को अपना निशाना बनाया गया है, लेकिन अभी तक मुफस्सिल थाने की पुलिस सक्रिय चोरों के गिरबान तक पहुंचने में विफल साबित हुई है। उधर क्षेत्रों में बढ़ रही लगातार चोरी की घटना को लेकर ग्रामीणों में स्थानीय पुलिस के प्रति बड़े पैमाने पर आक्रोश देखा जा रहा है। कई ग्रामीणों का कहना है कि स्थानीय पुलिस रात्रि गश्ती के नाम पर सिर्फ क्षेत्रों में खाना पूर्ति करती है। रात्रि गश्ती के दौरान पुलिस सिवान बड़हरिया मुख्य मार्ग के बरहनी चंवर के समीप अपनी गाड़ी खड़ी कर मुख्य मार्ग से गुजरने वाले अधिकांश वाहनों से अवैध वसूली में लग जाती है। कई ग्रामीणों का कहना है कि स्थानीय पुलिस रात्रि गश्ती अगर निष्ठापूर्वक करे तो क्षेत्रों में हो रही लगातार चोरी की घटना में कमी आएगी। इस संदर्भ में पूछे जाने पर मुफस्सिल थाने की पुलिस ने कहा कि ग्रामीणों का आरोप बेबुनियाद है। आए दिन वरीय पुलिस पदाधिकारी के दिशा निर्देश के आलोक में सघन रात्रि गश्ती की जाती है।
वहीं बरहनी बाज़ार निवासी इंजीनियर तारिक रहमान खान के घर हुई भीषण चोरी के मामले में पुलिस का कहना है कि पीड़ित द्वारा आवेदन प्राप्त हुआ है। प्राप्त आवेदन के आलोक में प्राथमिकी दर्ज करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। वैसे घटना का पटाक्षेप के लिए इलाके के संदिग्ध ठिकानों पर एक पुलिस टीम का गठन कर छापेमारी की जा रही है। जल्द ही घटना का खुलासा कर लिया जाएगा। न्यूज़ INDIA TAK से परवेज अख्तर की रिपोर्ट।